Guys, welcome back to my channel. आज मैं आपको हैवी पटियाले की कटिंग बताऊंगी। तो उसके लिए मैंने ये थ्री मीटर कॉटन का वाइट कलर का फैब्रिक लिया है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले इसमें से आपको दो बराबर पार्ट्स कट कर लेने हैं और दो पार्ट्स कट करके पहले उनको साइड में रख लेना है। और उन पार्ट्स की जो लंबाई है वो आपके मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग होनी चाहिए। जो आपका मेज़रमेंट है लंबाई का, उसके अकॉर्डिंग उन पार्ट्स की लंबाई होनी चाहिए। तो सबसे पहले मैं दो पार्ट्स अलग करके रख लूँगी और उसके बाद जो बाकी की पटियाले की जो बाकी की कटिंग है उसको कंटिन्यू करूँगी। तो ये मैं दो पार्ट्स के लिए मैं कटिंग कर रही हूँ। तो मैंने ये दो पार्ट्स कट करके रख लिए हैं। इनको मैंने डबल फोल्ड करके रखा है और डबल फोल्ड करने के बाद इनकी जो टोटल चौड़ाई है वो थर्टीन इंचेस है। दोनों ही डबल फोल्ड करने के बाद थर्टीन थर्टीन इंचेस है। तो आप अगर ज़्यादा आपके आपके पास ज़्यादा फैब्रिक है तो आप ज़्यादा भी ले सकते हैं। और इनकी जो लंबाई है वो मैंने थर्टी थ्री इंचेस ली है, जिसमें से टू इंचेस नीचे फोल्ड हो जाएगा और थर्टी वन हमारे पास बचेगा। अब उसके बाद उसके बाद में जो पटियाले के ऊपर का बेल्ट होता है उसकी कटिंग करूँगी। और बेल्ट की लंबाई मैं यहाँ पे टेन इंचेस ले रही हूँ, जिसमें से दो बेल्ट में चला जाएगा। तो इस तरह से टोटल हमारा थर्टी नाइन का पटियाला बन के रेडी होगा। सो मैं ये बेल्ट के लिए निशान लगा रही हूँ और उसके बाद मैं इसको कट करूँगी। तो मैंने टेन इंच टेन इंचेस इसकी लंबाई ली है और उसके बाद मैंने ये बेल्ट कट कर लिया है। तो बेल्ट को भी मैं साइड में कर लूँगी। और उसके बाद ये जो बाकी का हमारा बचा हुआ कपड़ा है जिससे हम बाकी के पार्ट्स कट करेंगे, तो इस तो इसकी जो लंबाई है वो थर्टी फोर इंचेस है और इस कपड़े को हमने डबल फोल्ड करके रखा है। और इसकी जो चौड़ाई है वो इसकी चौड़ाई है वो ट्वेंटी सेवन इंचेस है और ये कपड़ा डबल फोल्ड है, तो डबल फोल्ड होने के बाद इसकी जो चौड़ाई है वो ट्वेंटी सेवन इंचेस है। अब हम इस तरह से इसको जैसे वीडियो में दिख रहा है बिल्कुल वैसे ही आपको इसे इस तरह से मोड़ना है और इस तरह से ट्रायंगल का शेप देना है। जिस तरह से वीडियो में दिख रहा है बिल्कुल वैसे ही आपको शेप देना है इसको। और दोनों साइड बराबर ये पार्ट्स आने चाहिए और ये छः छः इंचेस के हैं और दोनों साइड ये छः छः इंचेस ही होने चाहिए। बाद में कट होने के बाद ये दोनों ही आपस में जुड़ेंगे। तो इस तरह से बराबर पार्ट्स करके आपको इनको कट कर लेना है।
सो आपको इस तरह से दोनों को कट कर लेना है। सो मैंने ये कट कर लिया है और कट करने के बाद ये जो दोनों पार्ट्स हमारे बन के रेडी हुए हैं, उनको दोनों को आमने सामने रखना है। इस तरह से जैसे वीडियो में दिख रहा है, बिल्कुल वैसे ही आपको आमने सामने रखना है। और रखने के बाद ये इस तरह से जैसे हमने रखा है वैसे ही जुड़े। आपको एक और बात का ध्यान रखना है कि जो हमारी ट्रायंगल वाल, ट्रायंगल वाली साइड है, उसकी जो लंबाई है वो कम से कम twenty two to twenty three inches उसकी लंबाई होनी चाहिए। उसके बाद आपको इन दोनों को जोड़ देना है, नीचे के पार्ट को नीचे के पार्ट की तरफ और ऊपर के पार्ट को ऊपर की पार्ट की तरफ इस तरह से जोड़ देना है, जैसे कि मैंने जोड़ा है। उसके बाद उसके बाद अब हम, हमने जो पहले दो पार्ट्स कट करके रखे थे उनको इसमें जोड़ेंगे। तो इनकी, इसके दोनों साइड हम दोनों पार्ट्स को जोड़ेंगे। याद रखें कि इसकी जो लंबाई है वो कम से कम twenty two to twenty three inches होनी चाहिए। सो हमने दोनों पार्ट्स को दोनों साइड पे रख दिया है और उसके बाद हमें इसको जोड़ना है। तो हमें जो ऊपर का सिरा है उसको पार्ट्स के ऊपर के सिरे से और नीचे का सिरा है उसको इसके नीचे के सिरे से जोड़ लेना है। जोड़ने के बाद हमें नॉर्मली, हम जैसे नॉर्मली पटियाला सिलते हैं उसी तरह से इसको सिल देना है। तो मैं पहले इसको जोड़ लेती हूँ। इस तरह से आपको रखकर फिर दोनों को जोड़ लेना है। तो मैंने ये दोनों पार्ट्स को जोड़ लिया है और यहाँ पर जो लेग्स की सिलाई होती है वो भी मैंने यहाँ पे लगा ली है। जैसे कि नॉर्मल पटियाले में हम सिलाई लगाते हैं वैसे ही आपको यहाँ पे सेंटर से सिलाई लगा लेनी है। और बॉटम को भी मैंने यहाँ पे बॉटम की साइड भी मैंने सिलाई लगा लगाकर बॉटम को भी रेडी कर दिया है। ये देखिए मैंने बॉटम भी रेडी कर दिया है। अब हम बेल्ट को इसके साथ जोड़कर हम कर्व्स लेना स्टार्ट करेंगे। जैसे कि नॉर्मल पटियाले में लेते हैं बिल्कुल वैसे ही आपको कर्व्स लेने हैं। तो मैं इस तरह से बेल्ट को सेंटर में रखकर कर्व्स लेना, कर्व्स ले लूँगी और उसके बाद हमारा ये जो हैवी पटियाला है वो बनके बिल्कुल रेडी हो जाएगा। तो मैं इस तरह से बेल्ट को रखकर इस पर कर्व्स ले लूँगी।
आप चाहें तो पहले कर्व्स ले सकते हैं और उसके बाद बेल्ट अटैच कर सकते हैं, बट मैं साथ में ही इसको अटैच करूँगी। आप अपने हिसाब से इसे कर सकते हैं। तो मैं इस तरह से बेल्ट को रखूँगी इसके ऊपर, इसके एक सिरे के ऊपर बेल्ट को रखूँगी उल्टी साइड और कर्व्स ले लूँगी।